प्रॉफिटिन फंड के ब्याज का हो रहा है बटवारा अब आपको अपने पीएफ का इंट्रेस्ट दो इंस्टॉल्मेंट में मिलेगा क्या है इसका मतलग करोना के चपेट में केवल मेरी और आपकी इंकम नहीं आई है पूरे देश की इंकम घटी है ऐसे में प्रॉफिटि इंस्टॉल्मेंट में चुकाएगी फिनैशल यह 2019-20 के पीएफ पर आपको 8.5% का ब्याज मिलना है इसे इपीएफो डिवाइट करेगा और पहले आपको ब्याज का 8.15% चुकाया जाएगा और बाकी बचे 0.35% को दिसंबर में दिया जाएगा वो भी पीएफो की बैठक ह होगी और उसके बार तो 6 करोर सब्सक्राइबर इस बार दो किस्तों में अपना इंट्रेस्ट ले रहे होंगे यह पहली बार हो रहा है इस फॉर्मिले को पहली बार आजमाया जा रहा है वैसे अभी वितमंत्राले से इसे मन्जूरी मिलनी बाकी है तो पिछले साल यानि कि 2018 2018 में Profited Fund पर ब्याज मिला था 8.65% का जो कि 2019 बीस के लिए घटा है और इसे 8.5% कर दिया गया था यानि कि यह 7 साल का लो है 7 साल में 8.5% के लेवल्स हमने PF के इंट्रेस में नहीं देखे थे लेकिन 7 साल के इस लो को भूल जाए अभी तो हम ताक रहे हैं 22 साल के लो लेवल् अगर EPFO चूक जाती है दिसंबर में जो वाता कर रही है इंट्रेस की जिस इंस्टॉल्मेंट को देने की यानि कि 0.35% के इंट्रेस को देने से चूकती है तो आपके हाथ में कितना इंट्रेस आएगा 8.15% का और यह लेवल्स जो है 1977-78 के बाद जो है पहली बार ऐसा हो रह होंगे 1977-78 में PF पर ब्याज मिला था 8% और उसके बाद कभी भी इतना नीचे नहीं आया था हमेशा 8.15 से ज्यादा कहीं इंट्रेस्ट लोगों को मिलता आया है लेकिन इस बार क्या ऐसी नौवत आ सकती है ब्याज का जो हिस्सा बाद में दिया जा रहा है वो एक्विटी लिट इन्वेस्मेंट है और एक्स्टेंज ट्रेड़िट फंड ETF को बेच कर उसमें मिलने वाले रिटर्न से इसको चुकाया जाता है लेकिन हम सब जानते हैं कि बाजार जिस तरह की उठा पटक दिखा रहा है ऐसे में सभी के रिटर्न गिरे हैं और EPFO को भी धक्का लगा है अभी EPFO 58,000 करोड का भुक्तान करेगा 27,000 करोड का भुक्तान बाद में दिया जाएगा EPFO को 1,000,000 करोड की इक्विटी इंवेस्मेंट में नेगेटिव रिटर्न मिला है माइनस 8.3% का रिटर्न मिला है जबकि उम्मीद थी कि 3,000 से लेकर 4,000 करोड की कमाई होगी तो फाइदे की जगा हो गया है नुकसान पहले इरादा यही था कि ETF को बेच कर 8.5% की जो इंट्रेस कमिट्मेंट है उसको पूरा किया जाएगा लेकिन बाजार के उठा पटक नेगेटिव रिटर्न इन सब के बीच में अभी ETF को बेचने का मतलब था घाटे का सौधा इसलिए यह फैसला लिया गया कि अभी इंट्रेस का कुछ हिस्सा देंगे और दिसम्बर में एक बैठक होगी उसमें अंतिम नन्न लिया जाएगा कि आगे का जो डिस्बर्समेंट है पॉइंट 3-5% का ब्याज जो बचा रह जाएगा उसे कैसे दिया जाए कब तक दिया ज रह थे तो अब साफ हो गया कि अब आपको इंट्रेस्ट मिलने वाला है लेकिन पूरा नहीं उसका एक हिस्सा केवल 8.15% का ही ब्याज अभी आपको EPFO देगा EPFO की प्रेस रिलीस में लिखा है कि जो बाखी बचे 0.35% का ब्याज है उस पर दिसंबर में बैठक होगी और सब्जेक्ट टू रिडेंशन यानि कि रिडेंशन जैसे होगा और जो रिटर्न होगी उसके आधार पर आगे का फैसला लिया जाएगा तो एक सवाल उपता है कि क्या इस 0.35% के ब्याज पर आगे जाकर गाज गिर सकती है अगर मार्केट का हाल यही रहा इस पर EPFO के बोट मेंबर और भारतिय मजदूर संग के जनरल सेकेर्टरी ब्रिजेश उपाध्याय का कहना है कि 8.5% इंट्रेस का जो वाजा किया गया है वो पूरा होगा बाजार क कि उठा पटक की वज़े से ऐसे हालात बने साथी पर यह भी ध्यान रहे कि आसाधारन परिस्थितियां है और इसी लिए इंट्रेस को इस तरह से डिवाइड किया जा रहा है पीएफ धारकों को चित्ता करने की कोई जरूरत नहीं है उन्हें पूरा इंट्रेस्ट जरूर म मिलेगा परसर फानास एक्सपर्ट का मानना है कि पीएफ धारकों को इस तरह से इंस्टॉल्मेंट में इंट्रेस्ट मिलना अच्छी ख़बर नहीं लग सकती है एक इंतजार भी तो अब उनका लंबा हो गया अभी तो कुछी हिस्सा मिलेगा लेकिन हालात कुछ ऐसे हैं कि कम से कम 8.5% का कमिटमेंट तो पूरा किया जा रहा है अभी तक तो यहीं कहा जा रहा है अभी इसे घटाया नहीं गया है वाइस इंवेस अडवाइजर के CEO हेमत रुस्तगी का कहना है कि पीएफ धारकों को इस तरह की सिचुएशन का सामना करना ही पड़ेगा क्योंकि जब पड़ UP Investment Equity में होते हैं तो Market के उतार चढ़ाओ का फर्रक पड़ता है बुरे साल में कम रिटर्न मिलता है अच्छे साल में अच्षा रिटर्न मिलता है और लॉंग और ऐसे में रुक करिएगे ही सही कम से कम ये ब्याज आपको मिल तो रहा है उनका कहना है कि हो सकता है दिसंबर में 0.35% नहीं मिले टाइम लग सकता है आपको देली से मिले लेकिन ब्याज पूरा मिलेगा चलि परसु फानस एक्सपर्ट सबका हौसला तो बढ़ा रहे हैं लेकि मेरा सवाल एक ही है जब हम और आपको लोन लेते हैं तो क्या हमें इंट्रेस्ट को इंस्टॉल्मेंट में पे करने की सवूलियत मिलती है क्या नहीं मिलती लेकिन पीएफ पर हमें आप इसी बात पर सेटल करना होगा कि इंट्रेस्ट आपको इंस्टॉल्मेंट में ही मिलने वाली है बस यही शुक्र मनाईए कि मिल जाए